वर्ल्ड वॉर वन से रिलेटेड आप कोई भी मूवी देख लो, कोई भी डॉक्यूमेंट्री देख लो, आपको कंसिस्टेंटली एक पर्टिकुलर विजुअल है जो आपको नजर आएगा। वो ये है कि आपको सोल्जर्स नजर आएंगे कि एक बहुत लंबे से गड्ढे में वो बैठे होते हैं, खड़े होते हैं, गन लेके खाना पीना खा रहे होते हैं, सब कुछ उसी में कर रहे होते हैं। तो ये जो लंबे लंबे गड्ढे थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम, इनको कहते थे Trenches. और क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ऑलमोस्ट पूरा इन गड्ढों में ही लड़ा गया, इसीलिए इनको जो ये जो लड़ाई का तरीका था इसको कहते हैं ट्रेंच वॉरफेयर। ऐसा वॉरफेयर जो Trenches में हुआ हो। Trenches का मेन पर्पस ये होता है कि उसमें जो सोल्जर्स हैं उन लोगों को एक नेचुरल डिफेंस मिल जाता है एनिमी फायर से। तो अगर आपको आपको दुश्मन पे अटैक करना है तो आप अपने ट्रेंच से थोड़ा सा ऊपर उठ के, स्नाइपर्स हैं, अगर आपके पास मशीन गन्स हैं, तो आप आने वाली इन्फेंट्री के ऊपर जो सोल्जर्स आपके ऊपर अटैक करने आ रहे हैं उनको आप फायर कर सकते हो, बट वो आपके ऊपर इतने इफेक्टिवली फायर नहीं कर पाएंगे। ये मेन एडवांटेज होता है Trenches का। आप समझिए कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में Trenches इतने ज्यादा यूज हुए थे कि 400 मील लंबाई के Trenches खुदे हुए थे। बट ये Trenches को लेके लोगों के मन में अक्सर बहुत सारे मिसकंसेप्शन होते हैं। मतलब उनको लगता होता है कि पिक्चर में देखा है तो ये ऐसा होता होगा, बट रियलिटी में वैसा नहीं था। अगर आपको मैं एग्जांपल दूं तो अगर आपने वो मूवी देखी है नाइनटीन सेवनटीन, हॉलीवुड की जो मूवी है, उसमें अगर आप देखो तो एक सीन है जब दो जो अपने हीरो हैं, जो प्रोटैगनिस्ट हैं, वो उन लोगों को एक मैसेज दिया गया है और वो मैसेज लेके Trenches में चल रहे हैं। और वो बहुत लंबा सीन है, पाँच छः आई थिंक दस मिनट का सीन है वो, जिसमें लगातार आपको दिखाई पड़ रहा है कि कैमरा सामने है और वो बंदे आपकी तरफ चल के आ रहे हैं और वो कैमरा पीछे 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 हट रहे हैं। तो वो दस मिनट के सीन में लगातार वो लोग Trenches में चल रहे हैं। तो वो देख के आपको ऐसा लगेगा कि Trenches जो होते थे ना वो एकदम Straight Line में होते थे, मतलब हल्का फुल्का कहीं ऊपर नीचे होंगे, but mostly Trenches Straight Line में होते थे। क्या ये सही है? क्या Trenches एक्चुअली पूरे Straight Line में थे? नहीं, Trenches कभी भी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में Straight Line में नहीं होते थे, बल्कि Trenches को बनाया जाता था ज़िगज़ैग, मतलब ऐसा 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 बेंड होते थे। एलाइड साइड पे, जर्मन साइड पे उनका स्टाइल अलग था बनाने का, एकदम एग्जैक्टली सेम नहीं था, बट फिर भी कोई भी ट्रेंच Straight Line में नहीं था। एटलीस्ट ये नहीं था कि चार पांच किलोमीटर तक Straight Line ही है, थोड़ा कुछ मीटर Straight Line होगा फिर बेंड, फिर वहां पे कुछ Straight Line फिर बेंड, इस तरह से Trenches बनते थे। सीधे इसलिए नहीं होते हैं Trenches क्योंकि अगर आपने सीधे बना दिए तो मान लीजिए कि जो इन्फेंट्री आ रही है आपके ऊपर अटैक करने के लिए, वो आ गए आपको फायर करते करते, बहुत हैवी फायर कर रहे हैं आपके ऊपर, और वो आते आते आपके Trenches के अंदर आ गए। तो अगर वो ट्रेंच पूरा सीधे लाइन का रहेगा तो अगर ये तीन चार मशीन गन्स लेके आ गए अंदर, उन्होंने फायर करना शुरू किया, तो लाइन से जो सोल्जर्स खड़े हैं उनका तो कोई चांस ही नहीं बचने का, उनको तो लाइन से गोली लगेगी। इस वजह से अगर आपने उनको ज़िगज़ैग बना दिया तो ठीक है, आप ट्रेंच के अंदर आ गए, आपने फायर करना शुरू किया तो कुछ दूरी तक सोल्जर्स जो हैं यस उनको लगेगी चोट, बट बाकी जो ज़िगज़ैग में है वो तो शील्डेड है, क्योंकि ट्रेंच सीधा लाइन में गया, फिर बेंड हो गया तो यहाँ पे जो सोल्जर्स हैं उनको कुछ नहीं होगा। सिमिलरली अगर आप यहाँ से फायर कर रहे हैं तो आगे के सोल्जर्स को कुछ नहीं होगा। तो इस तरह से एक नेचुरल आप रुकावट डाल देते हो एक लंबी फायर की लाइन में। ये तो है एक रीजन। इसका एक और रीजन ये है कि चलिए अगर इन्फेंट्री नहीं आती है, मशीन गन नहीं आती है, मान लीजिए कि किसी ने आर्टिलरी फायर किया और आपकी जो आर्टिलरी की शेल है वो ट्रेंच के बिल्कुल बीचों बीच आके एक्सप्लोड हुई जहाँ पे सोल्जर्स हैं। अगर ये ट्रेंच सीधी लाइन में रहेगा तो जब वो शेल एक्सप्लोड होगा तो उसके धमाके से जो शॉक वेव होगी और जो उसका डिस्ट्रक्शन होगा, श्रापनल निकलेंगे जो उसमें से, जो छोटे छोटे मेटल की पीसेस होते हैं, तो वो एकदम Straight Line में जाएँगे और वंस अगेन बहुत ज्यादा डैमेज करेंगे, बहुत सारे लोग उससे चोटिल हो सकते हैं। बट वंस अगेन अगर वो ट्रेंच ज़िगज़ैग है तो जो शॉक वेव है, जो श्रैपनल है, वो कुछ ही रेंज तक जाएगा, उसके बाद उसको फिर से हिंड्रेंस मिल जाएगा, रुकावट मिल जाएगी और वो आगे नहीं जा पाएगा। इन दोनों मेन रीजंस की वजह से Trenches कभी भी Straight Line में नहीं थे, ज़िगज़ैग थे। इसी से रिलेटेड एक और किसी ने मुझसे बहुत अच्छा सवाल पूछा था कि इतनी लंबी लड़ाई हुई, साढ़े तीन चार साल तक First World War चला था और उसमें से मैक्सिमम टाइम सब Trenches में ही थे, तो ऐसा क्यों नहीं किया किसी आर्मी ने कि Trenches में तो सोल्जर्स बैठे हैं, पता है कि वहां पे सोल्जर्स हैं, तो सीधे आर्टिलरी से वहां पे बॉम्ब गिरा दो, सीधे उसी ट्रेंच के अंदर बॉम्ब गिरा दो, बहुत सारे बॉम्ब गिराओ, पूरे Trenches डिस्ट्रॉय कर दो, ऐसा क्यों नहीं किया? इसका भी आंसर इससे ही जुड़ा हुआ है। बिल्कुल उन्होंने सोचा था, दोनों तरफ की आर्मी से कोशिश करती थी कि वो जब आर्टिलरी फायर करे तो Trenches में जाके शेल्स एक्सप्लोड हो और लोगों को चोट लगे। बट इसमें प्रॉब्लम क्या है ना कि वंस अगेन क्योंकि वो Trenches सीधी लाइन में नहीं है, तो जो आर्टिलरी फायर होता है वो इतना प्रिसाइज नहीं होता था उस समय। मतलब ऐसा नहीं कि आपने फायर किया आपको पता है कि एग्जैक्टली वहीं जाके गिरेगा। आर्टिलरी फायर उस जमाने में बहुत ही अप्रोक्सीमेशन पे काम करता था। मतलब आपने यहाँ फायर किया, आपको पता है कि इस रीजन में कहीं तो गिरेगा जाके। और इसीलिए अगर आप First World War की मूवीज ध्यान से देखोगे और पिक्चर अच्छे से बनाई गई है, जो उसके प्रोड्यूसर्स हैं उन्होंने इस बात पे ध्यान दिया है, तो हमेशा आप देखोगे कि जो Trenches होते हैं उनके ऊपर सैंड बैग्स लगे रहते हैं, मतलब जहाँ गड्ढा खुदा हुआ उसके ऊपर कुछ आपको बोरी नजर आएंगी। उसके आगे अगर आप देखोगे तो आपको अक्सर कुछ ऐसे गड्ढे गड्ढे नजर आएंगे। सिमिलरली Trenches जहां पे सोल्जर्स हैं उनके पीछे भी गड्ढे गड्ढे नजर आएंगे। ये जो गड्ढे होते हैं ये एक्चुअली इंपैक्ट क्रेटर्स होते हैं, मतलब आर्टिलरी शेल्स एक्चुअली वहां पे एक्सप्लोड हुए हैं। कुछ आर्टिलरी शेल्स ऐसे होंगे जो आके Trenches के अंदर भी एक्सप्लोड होंगे, बट मैक्सिमम शेल्स यहां वहां एक्सप्लोड होंगे। इसकी वजह से सोल्जर्स को उतनी चोट नहीं लगेगी। बट बिल्कुल ऐसा होता था कि सामने वाली आर्मी कोशिश करती थी कि यहां से आर्टिलरी फायर करेंगे और जाके गिरे Trenches के अंदर ही, बट ऑब्वियसली क्योंकि वो एक्यूरेट नहीं होता था उतना, तो आसपास गिरते थे, कुछ तो अंदर भी गिरते थे, और जब अंदर गिरते थे तो डिस्ट्रक्शन होता था। तो ऐसा नहीं है कि इस चीज को किया नहीं गया है। एक और बात जो इसी से जुड़ी हुई है वो ये है कि अगर आर्टिलरी से फायर नहीं कर रहे हो तो क्यों ना ऊपर से प्लेन्स तो थे उस जमाने में, तो क्यों ना प्लेन प्लेन लाके आपने ड्रॉप कर दिए ग्रेनेड्स।
इसका भी वही रीजन है। प्लेन्स अगर इतना नज़दीक उड़ रहे हैं ज़मीन से तो वो आसानी से जो नीचे से मशीन गन होंगी या गन होंगी, वो उन पर फायर कर सकते हैं। तो प्लेन्स को वन सेकेंड ऊपर बहुत हाइट पे उड़ना पड़ेगा। और हाइट पे उड़ेंगे तो उस जमाने में इतने प्लेन्स डेवलप नहीं थे जो नीचे से बॉम्ब गिरा के एक्यूरेटली एकदम उस जगह पे बॉम्ब गिराए। और इस वजह से अगर वो बॉम्ब गिराएँगे तो फिर से वो आपको बिल्कुल जो टारगेट है, पतली सी लाइन है ट्रेंच की, उस पर नहीं गिरेगी। उस पर गिरने का चांस बहुत कम है एक्चुअली क्योंकि हम जब पिक्चर में देखते हैं तो हमको इतना चौड़ा ट्रेंच कुछ फीट का दिखाई पड़ता है। बट इमेजिन करो आप, जब आप कितने हज़ार फीट ऊपर जब उड़ रहे हो आप तो उसमें वो जो लाइन है वो एकदम पतली सी लाइन नज़र आएगी तो उसमें कहाँ बॉम्ब गिरेगा? इस वजह से आप हवा से भी बॉम्ब नहीं गिरा सकते बिल्कुल ट्रेंच के ऊपर सोल्जर्स को मारने के लिए। आप गिराओगे ज़रूर, कोशिश करोगे, बट वो आपके टारगेट पे नहीं गिरेगा। फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर की अगर बात की जाए तो उसको जिस तरह से लड़ा गया, वो सेकंड वर्ल्ड वॉर से पूरी तरह अलग था। और उसका बहुत बड़ा रीजन ये था कि वो पूरी लड़ाई Trenches में लड़ी गई है। Trenches अपने आप में एक बहुत ही अजीबो गरीब कमाल के स्ट्रक्चर्स होते हैं। और इसीलिए Trenches से रिलेटेड मैं आगे बहुत सारी वीडियोस बनाऊँगा ऐसे छोटे छोटे जिसमें मैं Trenches से रिलेटेड ऐसे कुछ क्वेश्चंस को आंसर करूँगा। तो उन सारी वीडियोस को मैं एक प्लेलिस्ट में डाल दूँगा और उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो क्या होगा कि अगर आपको सिर्फ़ ट्रेंच से रिलेटेड ही वीडियो देखना है तो आप सिंपली इस प्लेलिस्ट पे जाएँ, उस पर क्लिक करें और आपको सिर्फ़ Trenches के ही वीडियो नज़र आएँगे। और आप मेरे चैनल पे जाके भी आपको जो चैनल का एक टैब होता है ना प्लेलिस्ट बोल के, उसमें भी आपको ट्रेंच का जो प्लेलिस्ट है वो मिल जाएगा। मैं अब खुद एक बुक पढ़ रहा हूँ जो ट्रेंच वॉरफेयर के बारे में, ट्रेंच की टैक्टिक्स के बारे में है। तो इसलिए मैं इस बात की उम्मीद करता हूँ कि मुझे बहुत सारे ऐसे आइडियाज़ मिलेंगे जो Trenches के बारे में हो और आपको भी शायद वो उसके बारे में जानने में इंटरेस्ट आएगा। फाइनली अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब ज़रूर करें।